तो ये बिट्रोक के एकोन एपितुर में आपका बहुत बहुत स्वागत है और चीव सर्वे में आपको हमेसे के तरह ही ISL और इंडियन फुटबॉल से जुरे कुछ नया और इंपोर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ तो आज हमारा पहला अपडेट है कि AIA 5 ने IAM Vision को नॉमिनेट कर दिया है इस साल के पदमस्री एवार्ड के लिए तो ज़्यादा कुछ मुझे बतानी की जरुवत नहीं है IAM Vision के बारे में कितना बड़ा इंडियन फुटबॉल लेजेंट है आपको भी पता है और उनके सभी योगदान को देखते हुए इंडियन फुटबॉल में AIA 5 ने उनको ही चूज किया है पदमस्री एवार्ड के लिए इस बार्ड और इसके बाद भाई एक बहुत ही Breaking News जो हमको मिल चुका है मरकस सैर द्वारा तो उनको बहुत बहुत थैंक्स इतना बड़ा अपडेट देनिये के लिए क्यूंकि भाई इस अपडेट के लिए सभी लोग वेट कर रहा था तो अपडेट आ रहा है रौकिशना को लेकर आज ही सुभे एक अपडेट हमें मिला था कि रौकिशना के पास टूटल तीन क्लाब का ओफर आया है पहले से तो भाई मोहनबगनेटी के मौजूद था उसके बाद मुंबशी टी एपकी का एक बहुत ही बरा रकम वाला ओफर गया था रौकिशना के पास साथ साथ इस्ट बेंगोल का भी एक ओफर था रौकिश उसी एंटीटी के साथ तो अपना केडियार कॉंटिन्यू करेगा नेक्स सीजन में तो मरकस के मुताबिक तो भाई 80K में ही रहने वाला है रौकिशना जो नया एंटीटी होगा उसके साथ ही कॉंटिन्यू करेगा तो भाई मुंबई सिटी एपसी का जो बहुत ही जादा फ 29% मैं सियर हूँ 1% स्रिफ रख रहा हूँ कन्फरम होने के लिए जब ओफिसल अपडेट आ जाएगा ओफिसल घोषना हो जाएगा तभी मैं इस अपडेट को 100% मनूँगा और आब लोग भी तभी मानना अभी मत मानना क्योंकि मारकस से जो अपडेट देता है भाई वो बह रेकॉर्ड इंटर्वी हुआ था टाइमस अफ इंडिया के साथ जहां पर फिर से उन्होंने कहे दिया है के मेरे फ्यूचर को लेकर मैं अभी तक सियो नहीं हूँ एपसी गोवा के साथ अल्डेरी मेरा एक साल का कॉंट्राक है लेकिन अभी तक एपसी गोवा के साथ बाच क्यूँ क्लिया नहीं कर रहा है क्या देख रहा है अपको अगर जाना है तो आप जाईए और नहीं आपको जाना है तो रही है बात को miejए roman को थोडह इसमीमल जाएगा तो चलिए नहीं कर सकता हो तो चलिए थोड़ा वेट करना परेगा हुगो की डीजिसेन के लिए और तब तक तो हम लोग वेट कर लेंगे और जब कुछ नया अपडेट आएगा मैं आपको जरूर इंफॉर्म करूंगा मुझे लगा कि यह बात आप लोगो से एक और बार सेयर कर देना चाहिए एक और बार बात उचला है तो मैं आपको बता दिया नेक्स इसके बात अपडेट आ रहा है कि गोकलम केरला इफसी का हेट को संटियागो भड़ेला ने गोकलम केरला इफसी के साथ पार्ट एवे कर लिया है तो भाई यहाँ पर दो रिजन दिखाया गया है पहला रिजन एक नया जो कॉंट्राक दिया था गोकलम केरला ने accept नहीं क्या है संतियागो साथ साथ गोकलम केरला इफसी का मेनेजमेंट उनके पाफिमन्स से खुस नहीं था टीम का पाफिमन्स इस तरीके से इस बार खराप गया है आले लिग में वो बिल्कुल ही पसंद नहीं आया है मेनेजमेंट को और इही दो मेन रिजन के चलते दो दोनों के बीच पाट आवे हुआ है लेकिन भाई कुछ जादा यहां पर आपको मुश्किल वाला चीज नहीं दिखाई देगा दोनों के बीच एक mutual understanding के द्वारा है इस चीज को किया गया है और जो डिमस निकल के आया था कि सैंटियागो इस्ट बैंगोल का हेट कुछ बन सकत है वहाँ पर भी हमें एक थोरा बहुत किलिया चीज दिखाई दे रहा है मारकस के मुताबिक जो अभी फिलाल इस्ट बैंगोल के हेट कोच को लेकर डिमस निकल के आया था वो सभी किलिया नहीं है वो सभी गलात है एक भी बात सच नहीं है तो भाई चलिए जब नया पार डोरोन सुरो को लेकर आपको पता है कि लास्ट सीजन में एक लौता बीदिसी गोल की पार था डोरोन सुरो ओरिसेपसी के टीम में और ओरिसेपसी के साथ डोरोन सुरो का पार्ट आवए हो चुका है ओफिसियाली आज ओरिसेपसी ने उनको ठैंक्यू कहे दिया है और तो सिये वर्डेलोना एक स्पैनिस किलाब है सेगूंडर डिविजन बी में खेलता है सायद आप लोगों को पता होगा और उसी किलाब के साथ डोरोन सोरो अपना फ्यूचर कॉंटिन्यू करेगा तो डोरोन सोरो को मेनी मेनी थ्यांक्यू इंडिया में आकर खेलने के लिए सा बाद भाई वीडियो को खतम करने से पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूँ कि आइसल सीजन सेवें में प्लियार्ज को लेकर कुछ नया रूल सामने आया है जो कि मैं आपको कल एक स्पेसल वीडियो बना कर बताऊंगा अभी मैं आपको यहां पर अगर समझाने की कोश करूंगा तो बहुत ही ज़्यादा बरा हो जाएगा वीडियो और उसलिए मैंने सोचा कि कल आपको एक स्पेसल वीडियो दे दिया जाए उन सभी रूल्स के बारे में तो फिलाल के लिए इस भी मितन है आपको बहुत बस उगडिया टाइम निकल कि इस वीडियो को देखने आपको इस वीडिियो का देखना टेखने समय हो पहाँ जाल कि भी काई दो खालिक तो हमाइए जाएगा चाहिए उरे मistä, जाएगवा बहुत है और बहुत आफूंगा ड़्यादा कि विजियो झाल